श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? 16 तारीख को पूर्णिमा तिथि है और इसी पूर्णिमा तिथि पर एक चावल के दाने से और एक बेलपत्र से आपको एक बहुत ही प्यारा सा उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके प्रयास करते हैं कि आप तक उनके दिव्य उपाय बिल्कुल सरल विधि से, सरल तरीके से पहुंचाए जाए, ताकि आप उन उपायों को कर पाएँ। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखिए, पूर्णिमा की तिथि जो है उस दिन चंद्रमा पूर्ण कलाओं से युक्त होते हैं और हमारे भगवान शिव ने अपने मस्तक पर चंद्रमा को विराजमान कर रखा है। इसीलिए आज के दिन आपको जो उपाय करना है वो केवल एक साबुत चावल से करना है। ध्यान रखें, चावल जो है वो टूटा हुआ नहीं होना चाहिए और ना ही खंडित होना चाहिए। साथ ही साथ ध्यान रखें कि एक ही चावल का दाना आपको लेना है और आपको एक बेलपत्र लेना है। बेलपत्री जो है वो बिल्कुल छोटी सी प्यारी से आपको लेना है। ध्यान रखें, ध्यान रखें बेलपत्र जो है वो कहीं से भी कटी फटी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। और बिल्कुल साफ़ सुथरी बेलपत्र लें या तो शुद्ध जल से आप उसे साफ़ कर लें और उसके बाद आपको ये दोनों चीज़ लेकर के शिव मंदिर में जाना है। देखिए, अब ये उपाय आप कब करेंगे? पूर्णिमा के दिन आप सुबह से लेकर के रात्रि तक आप ये उपाय कर सकते हैं। किस प्रकार से करना है? सबसे पहले तो बात यह है कि जो अक्षत है वो आपको आपके सीधे हाथ में लेना है। देखिए, अगर आप शिवलिंग के इस साइड खड़े होते हैं वहाँ से आपको अक्षत शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है, लेकिन आप जब अक्षत चढ़ाएंगे तब आपको ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का 108 बार जाप करके उसके बाद आपको अक्षत अर्पण करना है। ध्यान रखिए, भगवान शिव के ऊपर अगर आप चावल अर्पित करते हैं पूर्णिमा के दिन तो इससे चंद्र ग्रह से जुड़े दोषों से भी आपको राहत मिलती है। अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो हमेशा सोचते रहता हो, जो डिप्रेशन में रहता हो, जिसका चंद्र ग्रह जो है वो कमज़ोर है, तो उसे तो आज के दिन ये उपाय तो ज़रूर करना चाहिए। आ गई आपको इतनी बात समझ में? एक चावल का दाना आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है। अब आपको क्या करना है, एक बेलपत्री लेना है। आपकी जो भी मनोकामना है वो आपको बोल करके बेलपत्री चावल के दाने के ऊपर चढ़ा देना है। ध्यान रखें, बेलपत्री आप चढ़ाएंगे तो बेलपत्री की जो पीछे की जो डंडी होगी वो आपकी तरफ होगी, ठीक है। आगे आपको इतनी बात समझ में। और जो चिकनी वाला जो साइड होता है ना बेलपत्री का, वो भगवान शिव के शिवलिंग पर स्पर्श होना है। अब आपको एक जल का पात्र लेना है और भगवान शिव के ऊपर जल का पात्र आपको अर्पित कर देना है। ध्यान रखें, जब आप जल अर्पित कर रहे होंगे तब आपको चंद्रमौली महादेव का नाम स्मरण करते हुए ये जल का पात्र आपको अर्पण कर देना है। देखिए, ये जितनी भी क्रिया है बड़े भक्ति भाव से आपको करनी है। अब आपको क्या करना है, जैसे ही आपने जल अर्पित करा, जब जलाधारी से जल निकलेगा तब वहाँ से आपको थोड़ा सा जल लेना है, आपको आपकी आंखों पर लगा लेना है। इससे क्या होगा, यदि आप चंद्र ग्रह से पीड़ित हैं तो आपके जीवन में चंद्र ग्रह से जुड़े दोषों से आपको राहत मिलती है। तो बड़ा ही आसान उपाय है, सरल उपाय आप कर सकते हैं। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी मत करना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। पूज्य श्री पंडित Pradeep ji mishra से जुड़ने के लिए प्ले स्टोर से सनातन शक्ति ऐप डाउनलोड करें। इस ऐप में आपको प्रदीप जी की लाइव कथा, प्रदीप जी द्वारा बताए गए उपाय, हिंदू कैलेंडर, शुभ मुहूर्त, Pradeep ji mishra की कथा की जानकारी, वास्तुशास्त्र, सभी जानकारी एक ही ऐप में आपको मिल जाएगी। इसलिए इस ऐप को ज़्यादा से ज़्यादा डाउनलोड करें और शेयर करें। हमने आपको ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है, इसीलिए आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।